राधे राधे। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं Mandeep auto industry IPO के बारे में। इस IPO में डिमांड देखी गई है, इसके GMP जो है वो स्टेप बाय स्टेप बढ़ रहे हैं। तो चलिए चेक करते हैं कि हमें इसके अंदर क्या करना है, अप्लाई करना है या नहीं करना। पूरे IPO का रिव्यू करेंगे और फिर फाइनलाइज करेंगे। किसी भी IPO में अप्लाई करने से पहले उसके रिव्यू वीडियोस को प्लीज एक बार पूरा देख लिया करो ताकि आपका डिसीजन जो है वो सही बन सके। इन दिनों थोड़ा सा IPO मार्केट में प्रेशर चल रहा है, तो उस प्रेशर से आपको पैनिक क्यों आता है, उसका रीजन ये है कि आपने कंपनी को समझा ही नहीं है। अगर आपने कंपनी को समझा होगा तो लिस्टिंग के अंदर उसकी लिस्टिंग थोड़ी कम में भी होगी ना, तो आपको डर नहीं लगेगा, आप डरोगे नहीं। बट अगर आपने कंपनी को समझा ही नहीं है, कंपनी का बिजनेस को देखा ही नहीं है, तो फिर आपको तो डर लगेगा ना। तो इसलिए या तो पैसा लगाओ मत IPO के अंदर। अगर पैसा लगा रहे हो तो पहले उस कंपनी के बारे में, उसके बिजनेस के बारे में, उसके फाइनेंशियल के बारे में मेन मेन चीजें जान लीजिए। तो चलिए फिर इस IPO का रिव्यू हम स्टार्ट करते हैं। कंपनी का नेम है Mandeep auto industry limited. इस कंपनी की स्टार्टिंग 2000 के अंदर हुई थी। कंपनी का जो बिजनेस है वो मैन्युफैक्चरिंग एंड सप्लाई करना है various products like sheet metal components, auto parts, sprocket gears, machine components. Company के जो प्रोडक्ट्स है उनकी एप्लीकेशन जो है, उनका यूज जो है वो काफी सारी इंडस्ट्री में होता है, like automobiles, tractors, material handling, earth moving equipments, railway, defence, machine tools, even the DIY industries के अंदर भी। तो इन सब एरियाज के अंदर इस कंपनी के जो कंपोनेंट्स हैं इनका यूज किया जाता है। कंपनी ने यहाँ पे अपने क्लाइंट लिस्ट को मेंशन की है और उन्होंने बताया है कि डोमेस्टिक के साथ साथ ग्लोबल भी इनके काफी सारे अच्छे क्लाइंट्स हैं। JL auto parts limited, tube investment, Rockman industry limited, Marvi automobiles, Jain industrial products. तो ये कुछ कंपनी के नाम इन्होंने मेंशन की है जो इनके क्लाइंट लिस्ट में शामिल है। तो ये हमें इनके बिजनेस का एक ओवरव्यू मिल गया है कि कंपनी जो है वो ऑटो इंडस्ट्री के सेगमेंट से बिलोंग करती है, उस सेगमेंट में कंपनी जो है वो कुछ पार्ट्स प्रोवाइड करती है। अब चलते हैं फाइनेंशियल्स पे और चेक करते हैं कि बिजनेस जो है वो किस स्पीड से ग्रो कर रहा है। दिसंबर 2023 तक एसेट्स की बात करें तो कंपनी के पास में 24 करोड़ के एसेट्स थे। रेवेन्यू के अंदर ग्रोथ की बात करें तो 21 से 22 के अंदर रेवेन्यू जो है वो आपके पास 40% बढ़ा था। Then 22 से 23 के अंदर रेवेन्यू के अंदर 35% के आसपास का ग्रोथ आया था। और इस साल के अंदर रेवेन्यू में हमें कमी लग रही है क्योंकि 9 महीने में कंपनी ने 16.56 करोड़ का रेवेन्यू बनाया है। तो पूरे साल के अंदर हम कह सकते हैं 21 से 22 करोड़ का रेवेन्यू कंपनी बना लेगी। तो लास्ट ईयर के कंपैरिजन में रेवेन्यू जो है वो मोटा मोटा 25% गिरे हैं, डाउन चले गए हैं।
प्रॉफिट की बात करें तो 21 फाइनेंशियल ईयर प्रॉफिट जो है 49 लाख के थे, देन उसके नेक्स्ट ईयर 30% का इंक्रीमेंट हो गया था। फिर उसके नेक्स्ट ईयर के अंदर कंपनी ने 60% का इंक्रीमेंट शो किया है और इस साल के अंदर कंपनी का जो प्रॉफिट है वो डबल से भी ऊपर हो गया है। तो जहां करंट फाइनेंशियल ईयर के अंदर कंपनी का बिजनेस रेवेन्यू डिक्रीज हुआ था काफी अच्छा, वहीं इनका प्रॉफिट जो है वो डबल से भी ऊपर हो गया है। कंपनी के पास रिजर्व जो है वो 1.63 करोड़ का है और उधारियां मेंशन नहीं करी गई है। तो ओवरऑल बिजनेस की बात करें तो इनका बिजनेस जो है अच्छी स्पीड से इंक्रीज कर रहा है, बस हाँ थोड़ा सा सेल्स जो है वो इस साल कम हुई थी, बट प्रॉफिट में उसका कोई असर नहीं आया, प्रॉफिट तो बल्कि मल्टीपल टाइम इंक्रीज हो गई है। केपीआई की बात करें तो रिटर्न ऑन इक्विटी जो है वो 30% है, आरओसी 27% है, डेट इक्विटी रेशियो 1 के बराबर का है, ईपीएस कंपनी की 6.6 की रखी गई है और प्राइस अर्निंग रेशियो काफी कम है कंपनी का, 10.15 का है। इस सेक्टर की दो कंपनियां हैं जिसका प्राइसिंग की हम बात कर लेते हैं। एक है क्रांति इंडस्ट्री जिसका प्राइस अर्निंग रेशियो 38 का चल रहा है और सेकंड है आपके पास में क्यूमेक्स ऑटोटेक, उस कंपनी का प्राइस अर्निंग रेशियो जो है वो चल रहा है 44 का। तो इस सेक्टर की कंपनीज के मुकाबले में इस कंपनी ने जो IPO में डिमांड करी है प्राइसिंग की वो काफी रीजनेबल करी है, काफी सस्ती करी है। डिटेल्स के अंदर ये 13 मई से 15 मई तक ओपन रहेगा। कल इसमें अप्लाई करने का लास्ट दिन है। आपके पास सिक्सटी सेवन रुपीज का प्राइस फिक्स कर दिया गया है, आपको इसी से अप्लाई करना होगा। टोटल इशू का साइज जो है वो 25.25 करोड़ का है और पूरा फ्रेश इशू है। अगर हम इसके नंबर ऑफ लोड्स की बात करें तो आपको 894 लोड्स दिए गए हैं रिटेल कैटेगरी के अंदर, इतने पब्लिक का इसमें नाम आने वाला है। ये IPO ओपन 13 मई को ऑलरेडी हो चुका है, क्लोज 15 मई को होगा, अलॉटमेंट डिसाइड होगा 16 मई को, रिफंड आपके अकाउंट में आएगा 17 मई को और 17 मई को आपकी लिस्टिंग हो जाएगी, डीमेट अकाउंट में शेयर आ जाएंगे और लिस्टिंग इसकी हो जाएगी 21 मई मंगलवार को। अगर आपको इसमें अप्लाई करना है तो इसके एक लोट की जो वैल्यू है वो बन जाती है 1,34,000 की। आपको इसी अमाउंट से अप्लाई करना होगा अगर अप्लाई करना हुआ तो। चलिए चेक कर लेते हैं कि हमें इसके अंदर अभी क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करनी है, अप्लाई करना है या नहीं करना वो देख लेते हैं। अगर हम इसके एट प्रेजेंट में GMP की बात करें तो इसकी GMP की स्टार्टिंग जो है वो हुई थी 14% से, फिर वो बढ़कर चले गए थे 22% के आसपास, फिर बढ़कर चले गए थे वो 37% पे और अभी वो करंट में चल रहे हैं 44% के। डे बाय डे इसके GMP में काफ़ी अच्छा इंक्रीमेंट चल रहा है, काफ़ी ऊपर जा रहे हैं और उसका रीज़न सिर्फ एक ही है कि इस कंपनी ने जो प्राइसिंग की डिमांड करी है वो काफ़ी अच्छी रखी है। कंपनी ने लोगों को पूरा मौका दिया है पैसा बनाने का। इसमें कल अप्लाई करने का लास्ट दिन है, कल दोपहर तक इसके GMP अच्छे रहने चाहिए, उम्मीद यही लग रही है। बाकी आपको डेली सभी IPO के GMP और सब्सक्रिप्शन की जानकारी Telegram Channel पे और WhatsApp ग्रुप पे शेयर कर दी जाती है। I hope आपने उसको ज्वाइन कर रखा होगा, अगर नहीं किया हुआ तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मेंशन कर दिया गया है, अभी जाओ ज्वाइन कर लेना। मैं आपको वहां पे कल दोपहर तक इसके GMP की अपडेट दे दूंगा। अगर GMP 30-40% से ऊपर रहते हैं तो हम डेफिनेटली इसमें अप्लाई करेंगे, फिर कोई दिक्कत नहीं होगी इसके अंदर।
कल तीन IPO में अप्लाई करने का लास्ट दिन है, तो उन तीनों IPO के रिव्यू वीडियो चैनल पर डल चुके हैं, प्लीज उनको एक बार जरूर देख लेना ताकि आपका डिसीजन सही से बन सके। बाकी कल आधार हाउसिंग फाइनेंस का और टीबीओ टेक, उन दोनों मेन बोर्ड IPO की लिस्टिंग है। उनकी लिस्टिंग किस तरह से होती है वो भी डिपेंड करेगा कि इन सब की GMP में कितना उतार चढ़ाव आएगा। अगर उनकी लिस्टिंग अच्छी होती है तो इनके GMP में अच्छा जंप आ सकता है, उनकी लिस्टिंग अगर खराब होती है तो इनके GMP में गिरावट हो सकती है। आपको जो भी कुछ होगा आपको सब कुछ वहां मिलता रहेगा Telegram Channel के ऊपर, तो उसे जरूर ज्वाइन कर लेना। कुछ भी क्वेरी हो आपकी तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन आपके लिए हमेशा ओपन है। वीडियो को प्लीज लाइक करके शेयर जरूर कर देना। तो करते हैं वीडियो का पैकअप, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you so much.